वेल्कम टू वर्ल्ड अवर्नेस इस डील को इंडिया और फ्रांस के बीच में 2005 में साइन किया गया था और इस डील की टोटल कास्ट थी 23,652 क्रोड रुपे उस विसाब से पर सब्मरीन की कास्ट आती है 3,942 क्रोड रुपे इस डील में ट्रांसपर और टेकनलोजी भी सामिल थी इसलिए इन सब्मरीन की के द्वारा ही किया जा रहा है और ये पूरा प्रोजेक्ट था प्रोजेक्ट 75 हाला कि इंडेन ने भी इसके बाद भी 6 सब्मरीन को खरीदेगी जिने प्रोजेक्ट 75 आई के तहट खरीदा जाएगा अब हम आपको आइनस वगीर के बारे में बताते हैं तो आइनस वगीर एक डिसल इलेक्ट्रिक अटेक सब्मरीन है जिसका डिस्प्लेस्मेंट 1775 टन का है इस सब्मरीन को पावर देने के लिए इसमें प्रपल्जल सिस्टम के तौर पे 4 डिसल इंजन लगे हैं तथा उसके साथ साथ इसमें 360 बैटरी सेल्स को भी दिया गया है आइनस वगीर का जो मैक्समम स्पीड है वो है सरफेस पे 11 नॉट यानि 20 किलोमेटर पर हावर तथा समर्ज की इस्तिती में यानि पानी के अंदर इसकी जो मैक्समम स्पीड है वो है 20 नॉट यानि 37 किलोमेटर पर हावर की बात करें इसके रेंज की तो इसकी रेंज है 6500 नॉटिकल माइड यानि लगबग 12,000 किलोमेटर की और वही पे इस सम्मरीन का जो इंडूरेंस है वो 15 डेज का है यानि ये सम्मरीन 50 दिनों तक एक बार में सम्मुद्र में रज सकती है उसके बाद इसे food and fuel supply लेने के लिए किनारे पे आना होगा आयने स्वगीर को काफी एडवांस और मौडरन वेपनस और सेंसर से equipped किया गया है अगर हम बात करें इसके electronic warfare and decor system की तो इसमें anti torpedo countermeasure system को दिया गया है यानि ये किसी भी torpedo से इस सम्मरीन की सुरचा को प्रदान करता है और वही पे इसके वेपनस की बात करें तो इसमें वेपनस torpedo भी सामिल है उसके साथ साथ इसमें SM-39 Exocet anti-sip missile भी लगी हुई है हम आपको exocet anti-sip missile के बारे में बता दे कि ये missile टोटल 50 km तक range प्रवाइड करती है और इसकी जो maximum speed है वो है 1148 km इस missile का जो total weight है वो है 760 kg का तथा इसमें 165 kg के वारेट का इस्तबाल किया जाता है जब भ उस deal में इस missile की deal को भी sign कर दिया गया था आइनस वगीर काफी silent submarine है और इसकी design को still thier बनाया गया है यानि इसे दुस्मन के द्वारा आसानी से detect नहीं किया जाए पाएगा इसके साथ DRDO के द्वारा इस submarines के लिए AIP system को develop किया जा रहा है जिसे 2024 तक इस submarine में fit कर दिया जाएग सिस्टम के बारे में हम आपको बता दें कि AIP system का मतलब होता है Air Independent Propulsor System इस सिस्टम की मदद से ये submarines समुद्र में काफी जादा दिनों तक रह के operate की जा सकती है यानि इसे surface पे आने की जरूरत नहीं पड़ेगी किसी भी submarine को track कर पाना तब आसान होता है जब वो पानी के उपर आ जाए यानि surface पे लेकिन अगर कोई सम्मरीन पानी के अंदर यानि सम्मर्ज इस्तिती में ही operate करती रहे तो उसको detect कर पाना काफी मुस्किल होता है इसलिए ये AIP system इस सम्मरीन के लिए काफी ज़्यादा important है और इस AIP system को इस पे install कर देने के बाद ये सम्मरीन और भी ज़ द्वारा हम Chinese नेवी को आसानी से counter कर सकते हैं अलाकि इंडेन नेवी और भी ज़्यादा नए सम्मरीन को खरीदा चाहती है इसलिए इंडेन गवर्मेंट के द्वारा इस बार के defense budget में इंडेन नेवी के budget को बढ़ा दिया गया है तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यही खत सब करते हैं चाहे हिंद